हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आपका भाई लेकर आया है न्यू job ki khabar. तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, जब भी आपके सभी क्वेश्चंस एंड डाउट यहाँ आपके क्लियर होने वाले हैं। तो चलिए इस रिक्रूटमेंट में हम डिस्कस करते हैं। SJVN limited की तरफ से 2023 की latest notification यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। डिटेल में डिस्कस करने वाले इस वीडियो के अंदर आपका सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है, eligibility criteria किस तरीके से रहने वाला है, एंड जो यहाँ आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो किस तरीके से रहने वाला है, एंड जिसमें कौन-कौन से स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं वो भी हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, जब भी आपके सभी क्वेश्चंस एंड डाउट यहाँ आपके क्लियर होने वाले हैं। इस रिक्रूटमेंट के अंदर एक यहाँ पर आपको डिसएडवांटेज देखने को मिलने वाला है कि ये जो रिक्रूटमेंट है वो ओनली कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे आपको रिक्रूटमेंट देखने को मिलने वाली है। मतलब यहाँ आपका फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपको ये रिक्रूटमेंट देखने को मिलने वाली है, जिसका मिनिमम जो आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहने वाला है वो थ्री ईयर का यहाँ आपका मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहने वाला है। एंड अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा या फिर उनके जो SJVN limited है उसमें अगर आप प्रोजेक्ट यहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोजेक्ट देखने को मिले तो यहाँ पर टू ईयर का आप यहाँ पर एक्सटेंड कर सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को। इन्होंने notification में क्लियरली मेंशन किया हुआ है, आप यहाँ से रीड आउट भी कर सकते हैं। इसकी कंप्लीट notification की पीडीएफ भी मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट notification को आप इजीली रीड आउट भी कर सकेंगे। उस नेम वाइज वैकेंसी की बात करें यहाँ तो junior field engineer and junior field officer के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है, जिसमें eligibility criteria की बात करें तो diploma candidate and graduate candidate यहाँ पर इस रिक्रूटमेंट के लिए एलिजिबल रहने वाले। तो डिप्लोमा में यहाँ पर कौन कौन से ब्रांचेस एलिजिबल रहने वाले, तो जो कैंडिडेट का डिप्लोमा सिविल, इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल से हुआ है वो यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं जूनियर फील्ड इंजीनियर पोस्ट के लिए। आप यहाँ से वैकेंसी भी रीड आउट कर सकते हैं कि सिविल के लिए 19 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के लिए 15 है, मैकेनिकल के लिए 10 वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। एचआर पोस्ट के लिए भी यहाँ आपको 10 वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। एचआर पोस्ट के लिए जो eligibility criteria में बिजनेस मैनेजमेंट में, ऑफिस मैनेजमेंट में या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, तो आप एचआर पोस्ट के लिए यहाँ पर आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए यहाँ आपको 10 वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। एंड जो पोस्ट है एफएनए उसमें भी आपको 12 वैकेंसी है, जिसमें अगर आपके पास सीए या आईसीडब्ल्यूए से अगर आपके पास ग्रेजुएट है तो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास डिप्लोमा है कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, तो आपके लिए यहाँ आपको 8 वैकेंसी है। आप IT post के लिए, जूनियर फील्ड इंजीनियर पोस्ट के लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। ओएल जूनियर फील्ड ऑफिसर के लिए यहाँ आपको 2 वैकेंसी, अगर आपके पास मास्टर डिग्री है तो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो नेक्स्ट पोस्ट देखने को मिलने वाला है पीआर जूनियर फील्ड ऑफिसर, अगर आपके पास ग्रेजुएट है या डिप्लोमा है तो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास ग्रेजुएट या डिप्लोमा है जर्नलिज्म में, पब्लिक रिलेशन या फिर आपका मास कम्युनिकेशन में ग्रेजुएट या डिप्लोमा है तो आपके लिए यहाँ आपको 4 वैकेंसी है। या फिर अगर आपके पास 3 ईयर का डिप्लोमा है आर्किटेक्चर में तो आप architecture post junior field officer के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए टोटल 4 वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। और जो यहाँ SJVN limited के लिए junior field officer and junior field engineer के लिए टोटल वैकेंसी देखने को मिलने वाली है वो टोटल 155 पोस्ट पे यहाँ आपको टोटल वैकेंसी है। जिसमें सैलरी की बात करें तो यहाँ आपको जो सैलरी प्रोवाइड होने वाली है दोनों पोस्ट के लिए वो 45,000 यहाँ आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। प्लस यहाँ आपको अदर अलायंसेस भी आपको देखने को मिलने वाले। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसको डायरेक्ट अप्लाई करने का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर डायरेक्टली इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप इजीली फिलअप भी कर सकेंगे। एंड जो यहाँ आपके प्रोजेक्ट नेम है वो भी आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कंप्लीट notification भी मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप वहाँ से जाकर जो भी आपके क्वेश्चन या डाउट है आप हमें कमेंट में भी जाकर पूछ सकते हैं, या फिर आप Telegram Page पर इसकी कंप्लीट notification से भी आप इजीली रीड आउट कर सकते हैं। और जो यहाँ आपकी पोस्ट नेम वाइज वैकेंसी है वो भी आप यहाँ से इजीली रीड आउट कर सकेंगे कि सिविल के लिए जनरल में कितनी वैकेंसी है, एसटी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, एससी में, ओबीसी में, ईडब्ल्यूएस में, और जो ई एक्स सर्विस मैन है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, उनके लिए यहाँ आपको कौन कौन से पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है उसका आप यहाँ से वीडियो को स्टॉप करके भी स्ट्रक्चर चेकआउट कर सकते हैं, या फिर आप notification से इजीली रीड आउट कर सकेंगे। एंड जो यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो थर्टी ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रहने वाली है। रिलैक्सेशन आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ आपको रिलैक्सेशन भी देखने को मिलने वाला है। जैसा जो कैंडिडेट एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ आपको फाइव ईयर का रिलैक्सेशन है, ओबीसी के लिए यहाँ आपको थ्री ईयर का रिलैक्सेशन है, एंड जो कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको टेन ईयर का रिलैक्सेशन देखने को मिलने वाला है। इस तरीके से यहाँ आपका एज लिमिट रहने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस रखा हुआ है एसजेवीएन ने वो एकदम ईजी सिलेक्शन प्रोसेस है। ओनली कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की बेसिस पे यहाँ आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। जो भी कैंडिडेट सीबीटी टेस्ट को शॉर्टलिस्ट करते हैं उसके बाद उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे उनका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। और जो यहाँ आपके टेस्ट सेंटर देखने को मिलने वाले हैं सीबीटी टाइप के वो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, आसाम एंड जो यहाँ आपको वेरियस यहाँ आपको सेंटर देखने को मिलने वाले हैं मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, सिक्किम, मणिपुर, इस तरीके से यहाँ आपको टेस्ट सेंटर देखने को मिलने वाले हैं। और जो आपका टेस्ट सेंटर का पैटर्न रहने वाला है वो टू स्टेज में यहाँ आपका टेस्ट सेंटर रहने वाला है, जिसमें आपको सेवेंटी परसेंट के यहाँ आपको सेवेंटी क्वेश्चन यहाँ आपको टेक्निकल बैकग्राउंड से यहाँ आपको देखने को मिलने वाले हैं। और जो है आपको थर्टी क्वेश्चन है उसमें आपको जनरल एप्टीट्यूड, रीजनिंग, इस तरीके से यहाँ आपको थर्टी क्वेश्चन यहाँ आपको देखने को मिलने वाले हैं, जो यहाँ आपका सीबीटी टाइप का पैटर्न रहने वाला है। रिक्रूटमेंट के अंदर कौन कौन से स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं, तो जो कैंडिडेट अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, आसाम, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा एंड सिक्किम से अगर इस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं तो ये आप इस रिक्रूटमेंट के लिए एलिजिबल रहने वाले हैं। मतलब इन्होंने सिलेक्टेड स्टेट किया हुआ है क्या ओनली इस स्टेट की ही कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। और जो यहाँ आपकी मिनिमम एज रहने वाली है वो एटीन रहने वाली है और मैक्सिमम यहाँ आपकी फोर थर्टी ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ आपको देखने को मिलने वाली है। रिलैक्सेशन आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ आपका रिलैक्सेशन है। सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आपको डिटेल में डिस्कस कर दिया कि जो यहाँ आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो ओनली सीबीटी टाइप के बेसिस पे यहाँ आपका सिलेक्शन होने वाला है। और जो यहाँ आपका हंड्रेड मार्क का यहाँ आपका एग्जामिनेशन है उसमें सेवेंटी क्वेश्चन यहाँ आपके टेक्निकल बैकग्राउंड के है और जो यहाँ आपके थर्टी क्वेश्चन है उसमें आपको जनरल एप्टीट्यूड या जनरल रीजनिंग के यहाँ आपके थर्टी क्वेश्चन देखने को मिलने वाले। इस तरीके से इसकी ये notification है, इसको डायरेक्ट अप्लाई करने की लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा।
जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर डायरेक्टली इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप इजीली फिलअप कर सकते हैं। एंड इस वीडियो के अंदर अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या डाउट है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर से पूछ सकते हैं, या फिर आप Telegram Page से इसकी कंप्लीट notification को भी आप इजीली रीड आउट कर सकते हैं। एंड अगर आपको इसी तरीके से लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट या इंजीनियरिंग से रिगार्डिंग लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट सबसे पहले देखना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी notification भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके।